नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 20 सितंबर, मंगलवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। रीट के रिजल्ट को लेकर बोर्ड एक्टिव मोड पर। प्रेमी जोड़े ने मांगी सुरक्षा, मिली जेल। कैबिनेट मंत्री विश्वेंद्र सिंह का बेटा अनिरुद्ध एक बार फिर चर्चा में। और एएनएम पाठ्यक्रम के लिए आवेदन प्रक्रिया कल से। और अब खबरें विस्तार से। राजस्थान विधानसभा में प्रश्नकाल के दौरान कांग्रेस विधायकों ने ही मंत्रियों को घेर लिया। सिरोही सहित प्रदेश भर में अदालतों की बिल्डिंग को बनाने में हो रही देरी को लेकर संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल के जवाब पर तंज कसते हुए सीएम गहलोत के सलाहकार संयम लोढ़ा ने कहा कि अध्यक्ष महोदय, आपको तो पता ही है, इन्होंने मुद्दे को घुमाने में तो पीएचडी कर रखी है। वहीं हरीश मीणा ने सरकार को घेर लिया। देवली उनियारा से कांग्रेस विधायक हरीश मीणा ने नसीरदा चौकी को थाना बनाने की घोषणा के बावजूद अब तक शुरू नहीं होने पर सवाल उठाए। हरीश मीणा ने मंत्री शांति धारीवाल के जवाब के बाद सवाल उठाते हुए पूछा कि मंत्री जी, नासिरदा थाना शुरू होगा या केवल कागजों में ही रहेगा? अभी वहां चौकी है, चौकी पर मुकदमे दर्ज नहीं होते। लोगों को मुकदमे करवाने के लिए 40-40 किलोमीटर चलकर जाना पड़ता है। इस पर मंत्री शांति धारीवाल ने कहा कि नासिरदा चौकी में स्टाफ लगाया गया है, थाने के लिए जमीन आवंटन का मसला सुलझते ही ये शुरू हो जाएगा। सीएम अशोक गहलोत की फटकार के बाद माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान REET result को लेकर एक्टिव मोड पर दिख रहा है। सूत्रों की माने तो बहुत जल्द ही बोर्ड राजस्थान अध्यापक पात्रता परीक्षा का परिणाम घोषित कर सकता है। रीट से जुड़े शीर्ष अधिकारियों की माने तो इसी हफ्ते यानी 25 सितंबर तक REET result की घोषणा होगी। सूत्रों का कहना है कि रीट के परिणाम में देरी को लेकर मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को फटकार लगाई है। करें। राजस्थान के चूरू जिले में एक प्रेमी जोड़े ने घर से भागकर लव मैरिज कर ली। बाद में ये प्रेमी जोड़ा परिजनों की ओर से मिली धमकियों से डर गया और सुरक्षा मांगने के लिए पुलिस अधीक्षक के पास पहुंचा। पुलिस ने एक बार तो कोर्ट के आदेश से उन्हें सुरक्षा मुहैया करवा दी, लेकिन जब पूरे मामले की जांच की गई तो लड़की नाबालिग निकली। इस पर पुलिस ने दूल्हे राजा को गिरफ्तार कर नाबालिग को बालिका आश्रय गृह भेज दिया। कैबिनेट मंत्री विश्वेंद्र सिंह के बेटे अनिरुद्ध सिंह एक बार फिर चर्चाओं में हैं। इस बार उन्होंने राज्य मंत्री डॉक्टर सुभाष गर्ग और जिला प्रशासन के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। उन्होंने राज्य मंत्री डॉक्टर सुभाष गर्ग के ट्वीट पर कड़ी प्रतिक्रिया दी है और कहा है कि भ्रम हम नहीं, वो फैला रहे हैं। ऐतिहासिक विरासतों को समाप्त किया जा रहा है। जिला प्रशासन गूंगा बहरा है जो किसी की सुनता नहीं है, सिर्फ राजनेताओं के इशारे पर काम करता है। महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता प्रशिक्षण पाठ्यक्रम के लिए आवेदन प्रक्रिया 21 सितंबर से शुरू होगी। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की ओर से संचालित 33 राजकीय प्रशिक्षण केंद्रों में सत्र 2022-23 के लिए प्रशिक्षण पाठ्यक्रम शुरू होगा। योग्यता के अनुसार महिलाएं पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने के लिए अपने जिले के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी सीएमएचओ कार्यालय में 20 अक्टूबर 2022 तक आवेदन कर सकती हैं।
सीबीएसई नई दिल्ली ने शैक्षणिक सत्र 2022-23 के लिए दसवीं व बारहवीं बोर्ड के सैंपल क्वेश्चन पेपर्स जारी कर दिए हैं। वर्ष 2023 में बोर्ड परीक्षा का आयोजन 15 फरवरी से किया जाएगा। बारहवीं बोर्ड के फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स व बायोलॉजी विषयों के सैंपल क्वेश्चन पेपर्स का विश्लेषण किया तो पाया कि 22 से 25 प्रतिशत वेटेज ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस का रहेगा। कोविड पूर्व के एग्जामिनेशन पैटर्न में 10 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप पूछे गए थे। प्रत्येक प्रश्न एक अंक का था। इनका कुल वेटेज 14 प्रतिशत लगभग था। राव जोधा द्वारा मेहरानगढ़ के पश्चिमी छोर पर स्थापित प्रतिहारों की कुलदेवी चामुंडा मां के मंदिर में आसोजी नवरात्रि का प्रारंभ कुंभ स्थापना के साथ 26 सितंबर से होगा। कोरोना महामारी के कारण वर्ष 2020 एवं 2021 में आसोजी नवरात्रा के दौरान मां चामुंडा के दर्शन प्रशासन के निर्देशानुसार बंद रखे गए थे। वर्ष 2019 के बाद इस वर्ष आसोजी नवरात्र में पुनः मेहरानगढ़ स्थित मां चामुंडा जी के दर्शन किए जा सकेंगे। प्रशासन के निर्देशानुसार मेहरानगढ़ में चामुंडा माता के दर्शन प्रातः सात से शाम के पाँच बजे तक होंगे। इस दौरान शराब साथ लाना, पीकर आने वाले दर्शनार्थियों का प्रवेश निषेध रहेगा। bikaner भाजपा के प्रवक्ता मनीष सोनी के घर के आगे से चोरी हुई बाइक महज 10 मिनट के बाद ही वापस अपनी जगह पहुँच गई। दरअसल रानी बाजार में लकी मॉडल school के पास रहने वाले मनीष के घर के आगे दो बाइक खड़ी थी। देर रात चोर आया और बाइक लेकर भाग गया। महज तेरह मिनट बाद ही वो युवक बाइक पर वापस आया और बाइक रखकर चला गया। उसे एहसास हो गया था कि सीसीटीवी में उसकी फुटेज आने के कारण वो पकड़ा जा सकता है। आगामी 26 सितंबर से आसोजी नवरात्र के दौरान जोधपुर के मेहरानगढ़ दुर्ग में चामुंडा माता मंदिर में दर्शनार्थियों के लिए सुरक्षित व सुविधाजनक दर्शनों की व्यवस्थाओं को लेकर पुलिस उपायुक्त पूर्व डॉक्टर अमृता दुहन की अध्यक्षता में पुलिस लाइन स्थित सरदार पटेल सभागार में बैठक आयोजित की गई। पुलिस उपायुक्त ने बैठक में कहा कि सभी विभागों को मिलकर नवरात्रा का यह आयोजन सफलतापूर्ण व शांतिपूर्ण आयोजित करवाना है। सभी व्यवस्थाएं अच्छी तरह से हों, सभी को अपनी जिम्मेदारी को गंभीरता से पूरी करनी होगी। उन्होंने मेहरानगढ़ म्यूजियम ट्रस्ट व अन्य संबंधित विभागों की व्यवस्थाओं की जानकारी ली और उचित निर्देश दिए। bikaner जिले में मूंगफली से इस बार किसान, व्यापारी और बाजार बम्पर उम्मीद लगाए बैठे हैं। मौसम की अनुकूलता से अनुमान है कि मूंगफली का उत्पादन जिले में एक करोड़ बोरी को पार कर जाएगा। अनाज मंडियों में नई मूंगफली की आवक शुरू भी हो गई है। bikaner, श्री डूंगरगढ़, लूनकरणसर, खाजूवाला आदि मंडियों में दशहरा के आसपास आवक जोर पकड़ जाएगी। bikaner राजस्थान का सबसे बड़ा मूंगफली का उत्पादक जिला है। जोधपुर कमिश्नरेट के माता के थान क्षेत्र में गत 17 सितंबर को हुए आंख में मिर्च डालकर लूट करने के मामले में परिवादी खुद ही मास्टरमाइंड निकला। खुद के साथ ही लूट का मामला दर्ज कराया, जबकि इस घटना में खुद ही मास्टरमाइंड था। सहकर्मी मुनीम के साथ मिलकर साजिश को अंजाम दिया। डीसीपी ईस्ट अमृता दुहन ने बताया कि उसने मिर्च डालकर एक्ट किया ताकि घटना सही लगे और किसी को शक ना हो, लेकिन पुलिस ने घटना का पर्दाफाश कर दोनों को गिरफ्तार कर लिया और आरोपी के पास से दो लाख रुपए बरामद किए हैं।
नागौर में दिन दहाड़े हुई गैंगस्टर की हत्या के बाद bikaner की पुलिस भी अलर्ट मोड पर आ गई है। असल में हत्यारों के हरियाणा भागने का इनपुट मिलने के बाद bikaner जिला पुलिस ने सभी हाईवे पर ए श्रेणी की नाकाबंदी करवा दी थी। हत्यारों की तलाश के लिए खुद आईजी ओम प्रकाश पुलिस जाब्ते के साथ रेलवे स्टेशन पहुंचे। सिटी गैंग के सरगना संदीप बिश्नोई की सोमवार को दिन दहाड़े हत्या कर दी गई थी। वो दो दिन पहले ही जमानत पर जेल से बाहर आया था। जोधपुर जिले के चामू थाना क्षेत्र में केबल चोरी करने की दो वारदातों का खुलासा कर चार शातिर चोरों को गिरफ्तार किया गया है। ग्रामीण एसपी अनिल कयाल ने बताया कि भीलों की ढाणी के पास ट्यूबवेल से डेढ़ सौ फीट केबल चोरी हो गए थे। वहीं पाबू नगर में बने ट्यूबवेल से ढाई सौ फीट केबल अज्ञात चोर चोरी करके ले गए। इस पर मामला दर्ज कर अनुसंधान शुरू किया गया। उनके निर्देश पर थानाधिकारी दीप सिंह के नेतृत्व में गठित टीम ने ओसिया थाना के अंतर्गत बड़ला बासनी के श्रवण कुमार मेघवाल व अशोक, पाबूनगर चामू के डुंगर राम भील और घेवड़ा के रूपा राम को गिरफ्तार किया। निर्माण दर बढ़ने के कारण आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए bikaner में सीएमजेवाई योजना में सात सौ बानवे क्वार्टर बनाने के लिए यूआईटी को राज्य सरकार से दोबारा इजाज़त लेनी होगी। यूआईटी ने मुख्यमंत्री जन आवास योजना में गढ़सीसर में आर्थिक रूप से कमजोर और निम्न आय वर्ग के लोगों के लिए जी प्लस थ्री के सात सौ बानवे फ्लैट बनाने की योजना तैयार की थी। सरकार ने नई गाइडलाइन तय की है, जिसमें निर्माण दर एक हज़ार रुपये से बढ़ाकर बारह सौ रुपये स्क्वायर फीट कर दी गई है। अब EWS quarter चार लाख चार हज़ार चार सौ बहत्तर लाख और एलआईजी क्वार्टर छः लाख अठारह हज़ार एक सौ निन्यानवे रुपये का होगा। मानसून की विदाई का समय आखिर आ ही गया। अठहत्तर दिन मानसून जमकर बरसा। इस दौरान 27 रेनी डे में तीन सौ चौवालीस एम barish हुई। मानसून की विदाई मंगलवार से शुरू हो जाएगी। इस साल 2 जुलाई को मानसून bikaner पहुंचा, लेकिन इससे पहले प्री मानसून की barish भी पूरे जिले को सराबोर कर चुकी थी। मानसून अवधि में अकेले bikaner शहर में तीन सौ चौवालीस एम barish हुई। मौसम विभाग ने अपने आकलन में भी स्पष्ट किया कि अब आने वाले दिनों में मानसून की barish नहीं होगी, अब barish पश्चिमी विक्षोभ के कारण ही होगी। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।